नमस्कार दोस्तों बैट एंड बॉल बड़ी चैनल में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे रिकी पॉंटिंग की भविशेवानी बॉर्डर गावस का ट्रॉफी 2024 में भारत वर्सिज ऑस्टेलिया और मुझे खुशी है कि आप हमारे साथ हैं गैस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब ज़रू करना यहां आपको क्रिकेट और स्पोर्ट से जुड़े सारे अपडेट मिलते हैं रिकी पॉंटिंग ने बॉर्डर गावस का ट्रॉफी 2024 के बारे में एक दिल्चस बविशेवानी की है उनके मुताबिक टीम इंडिया सिर्फ एक मैच जीतेगी और ऑस्टेलिया सीरिस तीम बाई एक से अपने नाम करेगी पॉंटिंग ने इस सीरिस को बहुत कमपेटेडर बताया और कहा कि ऑस्टेलिया को अपनी पिछली हारों का बदला लेना होगा पहली बार भारत और ऑस्टेलिया पांच मैचों की टेस्ट सीरिस खेलेगी जो की रोमांचक होने वाली है पिछले दो दशकों में भारत ने ऑस्टेलिया को उनके घर में हराया है और 2023 में अपनी सरजमी पर भी ऑस्टेलिया को हराया था हाला की जून में वर्ल्ट टेस्ट चेंपियंशिप का फाइनल ऑस्टेलिया ने जीता था पॉंटिंग ने भविशेवानी की सीरिस में काफी ड्रॉ भी हो सकता है और खराब मौसम भी परभावित कर सकता है लेकिन उनकी राय में उस्टेलिया सीरिस 3x1 से जीत सकता है गाइस वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना थैंक्स फॉर वाचिंग मै वीडियो